नमस्कार दोस्तो मेरा अउल सास्तरी सौगत करता हूँ आपका दोस्तो पन्ना रतन के बारे में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ हलाकि पन्न रतन के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है पर आप लोगों की मेरे पास कमेंट्स आए कि सास्तिरी जी एक वीडियो और बनाए तो मैं और अच्छी तरह से आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ बताऊंगा कि पन्न रतन क्यों पहने कि कि पन्न रतन भी काफी expensive रतनों में से एक रतन है यह बुद्ध का रतन होता है और काफी expensive होता है अगर आप original लेंगे अच्छी quality का तो अगर आप लें तो पहले सोच समझ लीजे कि आप सही ले रहे हैं क्योंकि 90% लोग जो है गलत रतन का चुनाओं कर लेते हैं या तो रासी के हिसाब से पहनेंगे या गलत लगन में ले लेंगे या 6-8-12 में गरया होगा कमजोर समझ के उसको ले लेंगे और वहाँ पर आपको अच्छा result नहीं देगा तो विधी क्या होती है कब पहने कैसे पहने क्यों पहने यह मेंने पहली वीडियो में बता रखा है तो आप description में जाके वह देख सकते हैं आज मैं सिर्फ और अपनी दूसरी स्रीज में यह बताने जा रहा हूँ, आपको और अच्छी तरह से ताके आपको समझ में आ जाए कि क्यों पहने, किस कंडिशन में पहने, किस कंडिशन में आपको फादा देगा, लाब देगा, सरल तरीके से बताने जा रहा हूँ, दूसरा लोग मिरसे कहते हैं, सास्तिरी जी मुझे रतन चाहिए, मैं रतन नहीं रखता, मैं एस्ट्रलोजर हूँ, मैं सिर्फ यह बता सकता हूँ कि कुडली के सबसे आपको कौन सा रतन फैदा देगा, भागे उदे करेगा, सूट करेगा, तो चलिए आज पन्ना के बारे में जर्च कि लेखन के, तर्क वितर्क के, जोतिस विज्ञान के, नाटक के, व्यपार के और साति साथ शिक्सा के, तो कोई जात तक अगर किसी में मानलो जैसी आरदास के कारा कुछते हैं, किसी की भूलने के आदत है, तो पन्ना रतन पहने, इस्टूड्डेंट है, सिक्सा की करते हैं पाएदा देगा जो जा तक है कॉमर्स के च्षेत्रे में CS do जो जातक अपना आपको एक्सप्रेस ना कर पाते हो तो पन्न रतन पहनो पहुत फायदा देगा वानिज्य के छेत्र पे वियपार के छेत्र में और साथ साथ लेखन के छेत्र में पहुत फायदा देगा व्यापार के दरश्टी से धन वरदी के दरश्टी से जिस जातक को मानी 200 तो पन्ना रतन पहने से पहुत पैदा होगा समरंचक्ति को पहुत अच्छा करेगा बच्चों की शिक्सा के लिए पन्ना रतन पहुत अच्छा है साती साथ दूर संचार और खेती बाड़ी व्यापार, मार्केटिज, कॉमर्स, कम्निकेशन नेटवर्क, कॉमर्स इन व्यापार में भी जातक काम करना चाहे तो पन्ना रतन उनको पहुत फाइदा देगा व्यापार के दरश्टी से पन्ना पहुत बढ़िया है व्यापार में जो वर्द्धी करेगा उससे पन्ना रतन से बढ़िया और कोई रतन नहीं है अब रोग की बात करें तो चर्म रोग मुख से रिलेटिड रोग गले में अगर दिक्कत है वानी दो से जीव में दिक्कत है तो भी पन्ना रतन पहने से आपको फैदा होगा पन्ना तो जदा तर कंडिशन के अंदर हमने देखा गया है कि बुद्ध के अस्थ होने के चांसिज बहुत होते है इसलिए पन्ना रतन सबसे ज़्यादा होता है और यह क्या है आपकी बुद्धी तो इस मज़े से पन्ना बहुत ज़्यादा बिक्ता है अब आप देख लिजिए आपको वो शूट करेगा नहीं आपकी कुंट्रले के इसाब से देखिए सबसे पहले समझ लीजिए आपने समझ लिया बुद्ध किस चीज के कारक है और पन्ना बुद्ध की बिसे इस्ता है बताते है तो आप समझ लेंगे पन्ना रतन को पहनने से आपको क्या क्या क्वाल लगन के अदर आप पहन सकते हैं यहां पर दो लिखा है साब लिखा है वर्षप और तुला लगन में आप पहन सकते हैं दस लिखा है और ग्यारा लिखा है यानि मकर और कुम लगन में भी आप पहन सकते हैं इससे अतिरिक कोई दूसरी लगन में आप नहीं पहन सकते हैं कि किसी किसी कंडिशन में कारक किस में होंगे तो जैसे आँ तीन लिखा है मितुन में छे लिखा है कन्य लगन के अंदर दो और साथ वर्सब तुला लगन में दस और ग्यारा मकर और कुम लगन में इन में तो आप पहन सकते हैं अगर गुद का प्लेशमेंट हुआ पर किसी किसी इस्तिति के अंदर अगर धनु लगन है मीन लगन है और सिंग लगन है इसमें भी आप पहन सकते हैं अगर बुद का प्लेशमेंट अच्छा है तो अब आप देख लिजिए मैंने लगन बताई तो एक एक जाम्प ले रहा हूँ जैसे हाँ पर तीन लगन है तो अगर बुद लगन में बैठा है तो पहन सकते हैं दूसरे भाव में बुद है तो पहन सकते हैं तीसरे भाव में भी पहन सकते हैं चोथे भाव में बुद अगर बुद हो तो पहन सकते हैं पन्ना इसमें नहीं पहनेंगे, क्योंकि मीन राशी में बुद्ध नीच के हो जाते हैं, पर कोई और दूसरी, जैसे हाँ पर कन्या लगन है, तो कन्या लगन के अंदर आप पैन सकते हैं, अगर बुद्ध दस्मे भाव में है, बट बुद्ध अगर कहीं नीच के हो रहे हैं, तो आप कैसा परभाव देंगे एक निखुन लगन का ही हम ले लेते हैं अगर बुद्ध भाग्य में बैठे हैं नोवे बहु है तो भाग्य का साथ मिलेगा जातक को साती साथ विदरश्टी पूद्ध यहां पर देंगे पराकरम का कदम मिलेगा दूसरे बहु में बुद्ध है तो धन का साथ मिलेगा, धनवान होगा, सेविंग अच्छी, कुटों का साथ मिलेगा, अगर बुद्ध जो है पाँच वे भाहों में है, तो संतान की दरश्टी से सिक्सा की दरश्टी से अंसर्टेन केट बढ़ जाएगा, ग्यारवे भाहों में है तो इच्चा पूर्ती बुद्ध जहां बैठी होगे तो उस भाव से रिलिटेट भे आपको फैदा होगा पन्ना रतन अपना आप में कुछ नहीं करता है पन्ना रतन बुद्ध की विसेश्ता है बताता है और बुद्ध को बल देगा और किस कंडिशन में अगर बुद्ध 0-6 बालवस्ता चोबी से 30 मर्तवस्ता में हुआ तो तब आपको पन्ना जरूर धारन करना चाहिए जो मैंने प्लेश्मेंट बताया और जिस लगनों में बुध कारक होते हैं तब आप पहनिए उनको क्योंकि 12-16 के बीच में तो बुध है वो वैसे पून कि 12 वस्ता में वो अपना 100% देंगे तो ऐसा कुछ नहीं कि पन्ना कुछ चमत कार करेगा बन्ना सिर्फ बुध को बल देदेगा फिर वो अपना 100% रिजल देने के लिए कारक हो जाएंगे तो दोस्तों मेरी वीडियो गर अच्छी लगे को तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा शाथी साथ चलित कुड़ली में और देख लेजएगा अगर गलती से बुध लगन कुड़ली में तो अच्छे लग रहे है तो भी आप अनरतन मत धारन करिएगा धन्यवाज मित्रो